Hello and welcome to the YouTube channel of Competition Community. मैं हूं निकहत परवीन खान और आज का ये पॉलिटी current affairs का जो वीडियो है ये 22 से 28 अप्रैल तक की जो पॉलिटी सेगमेंट से रिलेटेड current affairs रहे उसको डील करने वाला है। तो 22 से 28 के बीच में जो भी ऐसे राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे घटनाएं हुई जिसका डायनेमिक पोर्शन और उससे रिलेटेड कोई स्टैटिक पोर्शन आपके लिए पॉलिटी से रिलेटेड ज़रूरी है, उसको आज हम कवर करेंगे। देखिए, ये जो current affairs के वीडियो हैं यूजुअली प्रीलिम्स के बदले हुए पैटर्न की वजह से हमने इस तरह के पैटर्न में इसे बनाना शुरू किया कि हम डायनेमिक चीज़ों के साथ साथ उसकी कुछ स्टैटिक चीज़ें बताने स्टार्ट कर दें। लेकिन इनकी जो करंट की न्यूज़ होती है, जो भी हम current affairs इसमें डील करते हैं, डायनेमिक पार्ट जो होता है वो आपकी सभी एग्जाम्स को कवर करता है। आप ये ना सोचें कि ये सिर्फ प्रीलिम्स के लिए है। अगर आप व्यापम देते हैं तो उसमें भी क्वेश्चंस इससे फंसते हैं, अगर आप यूपीएससी देते हैं तो उसमें भी मदद मिलती है। यूपीएससी में तो ऐसा सीधा सीधा है कि आपका static portion which is related to dynamic, ये तो उसका पुराना पैटर्न है ही, पीएससी ने अभी ऐसा अडॉप्ट किया है तो यूपीएससी वालों को भी इससे फ़ायदा होता है, पीएससी वालों को भी होता है। आप एसएससी रेलवेज़ के एग्ज़ाम देते हैं या व्यापम के एग्ज़ाम्स देते हैं, वो हर एग्ज़ाम जिसमें करंट आता है आपको इन वीडियो से उन सभी में सभी में मदद मिलने वाली है। ठीक, आपको बस अपना फोकस रखना है कि जब आप कोई एग्जाम दे रहे हो तो इसमें से कौन सी चीज़ को आपको एक्सट्रैक्ट करना है। आप अभी नए बदले पैटर्न के हिसाब से अगर cgpsc का प्रीलिम्स देते हैं और यूपीएससी प्रीलिम्स देते हैं तब बिल्कुल वही अप्रोच रखनी जैसे कि हम अभी इस वीडियोज़ में रख रहे हैं। ठीक, और अगर आप मान लीजिए एकदम वन डे एग्जाम या मैं कहूँ जैसे कि एसएससी का एग्ज़ाम होता है, व्यापम का एग्ज़ाम होता है या रेलवेज़ के एग्ज़ाम होते हैं, उसको दे रहे हैं और उसके लिए करंट पढ़ रहे हैं, तो इसके सिर्फ डायनेमिक पोर्शन के आप नोट्स बनाते रहिए। तो कुल मिला के current affairs के सारे वीडियोस जो अलग अलग सेगमेंट में डिवाइडेड है, ये आपके लिए ही एक बेहतर तरीके से क्लासीफाई किया गया है, क्योंकि जब भी आप पूरा करंट पढ़ते हैं तो वैसे ही खुद आप पॉलिटी के, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के, Economy के, स्टेट लेवल के, स्पोर्ट्स के, मिसलिनियस के ऐसे current affairs को छांटते हैं। तो एक साथ सभी डंप ना करके हमने इसे वैसे ही डिवाइड कर दिया है। तो एट the long run ये आपके लिए बेनिफिशियल होगा। आप पहली बात तो अगर आप पीएससी को प्रीलिम्स को फोकस कर रहे हैं तो फिर इन्हें स्किप ना करें, ज़्यादा से ज़्यादा इन वीडियोस को आप शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ जो कोई भी आपका पीएससी का प्रिपरेशन कर रहा है। ठीक है, आपको ऐसा लगे कि भाई ये तो बहुत ज़्यादा हो रहा है, ये हर इतने सारे current affairs क्यों, तो आप एक बार उठा करके इस बार का प्रीलिम्स का क्वेश्चन पेपर देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि अब पढ़ने पढ़ाने दोनों की अप्रोच चेंज करने की ज़रूरत है। अभी से आप चेंज नहीं होंगे तो फिर आपके जो कंपटीटर्स है वो आपसे आगे हो जाएंगे। तो ये जो current affairs के वीडियोज़ का पैटर्न है ये नए बदले पैटर्न ऑफ प्रीलिम्स के हिसाब से है, लेकिन इसका डायनेमिक पोर्शन आपका बाकी सभी जो एग्जाम्स है उसको कवर करता है। ठीक है, तो आप इन वीडियोस को मिस ना करें, वीकली इन वीडियोस के साथ बने रहें, नोट डाउन करते रहें सारे इंपॉर्टेंट स्टैटिक और डायनेमिक दोनों ही फैक्ट्स को।
ठीक, और ज़्यादा से ज़्यादा इन वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। ठीक है, तो चलिए अब हम सबसे पहले let's have a look at the news, important news of last week कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट न्यूज़ रही जो पॉलिटी के सेगमेंट से रिलेटेड थी। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस इस सप्ताह सेलिब्रेट किया गया, पहली न्यूज़ उससे रिलेटेड है। प्रधानमंत्री ने गुरु तेग बहादुर की 401st जयंती के अवसर पर लाल किले से राष्ट्र को संबोधित किया, तो ये एक हिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेटेड करंट की न्यूज़ है। तीसरी, 21 अप्रैल को सिविल सर्विस डे यानी सिविल सर्विस दिवस मनाया गया। चौथी न्यूज़ है नीति आयोग का नया उपाध्यक्ष या नीति आयोग में एक नए उपाध्यक्ष यानी वाइस चेयरमैन नियुक्त होने वाले हैं, इसकी इन्फॉर्मेशन मिलती है जिनका नाम है डॉक्टर सुमन के बेरी। उसके बाद ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन भारत यात्रा पर आते हैं, काफ़ी चर्चा में रहा, ठीक है, इसको भी हम कवर करेंगे। इमैनुअल मैक्रोन फिर से फ्रांस के राष्ट्रपति चुने गए, तो जो इनकम्बेंट प्रेसिडेंट हैं फ्रांस के इमैनुअल मैक्रोन, वो राष्ट्रपति चुनाव में उन्होंने फिर से जीत हासिल की और वो फिर से वहाँ के राष्ट्रपति चुने गए। और आखिरी जो न्यूज़ हम कवर करने वाले हैं वो है विदेश नीति और भू अर्थशास्त्र सम्मेलन रायसीना डायलॉग। तो we will see something related to Raisina dialogue की ये क्या है और इसका कौन सा संस्करण अभी आयोजित किया गया। ठीक है, तो ये न्यूज़ हम कवर करते जाएंगे। चलिए सबसे पहले पहली वाली न्यूज़ पर आते हैं, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस। तो हम सभी जानते हैं कि हर साल 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। बिल्कुल उसी तर्ज पर इस साल भी 24 अप्रैल 2022 को नेशनल पंचायत डे सेलिब्रेट किया गया और ये बारहवां सेलिब्रेशन था इस पर्टिकुलर डे का, यानी कि ये बारहवां राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया गया था। इस वर्ष जो इस पंचायती राज दिवस की खास बात थी वो ये कि प्रधानमंत्री ने स्वामित्व योजना की शुरुआत की। इस योजना के तहत ई प्रॉपर्टी कार्ड यानी इलेक्ट्रॉनिक प्रॉपर्टी कार्ड का डिस्ट्रीब्यूशन इन्होंने किया। हर साल के जो पंचायती राज दिवस होते हैं उसमें कुछ ना कुछ ऐसा किया जाता है जिससे पंचायतों का सशक्तिकरण हो या फिर पंचायती राज को स्ट्रेंथन करने में मदद मिले। ठीक है, तो बिल्कुल उसी तर्ज पर इस साल स्वामित्व योजना के तहत जो ई प्रॉपर्टी कार्ड है उसको डिस्ट्रीब्यूट किया गया। तो भाई बात ये है कि ये तो हो गई डायनेमिक पार्ट कि 24 अप्रैल 2022 को मनाया गया बारहवां संस्करण इस दिवस का, जिसका जो योजना थी वो ये थी। अब ये मनाया क्यों जाता है? जाहिर सी बात है नाम से आपको समझ में आ रहा होगा कि ये पंचायती राज से रिलेटेड बात है। तो ऐसा है कि 1992 में जो तिहत्तरवां संशोधन हुआ था संविधान का, जिससे पंचायती राज व्यवस्था संवैधानिक रूप से कंपलसरी रूप से अस्तित्व में आई थी, उसी चीज़ को कमेमोरेट करने के लिए, जैसे कि आप देख सकते हैं सन 2010 से हम 24 अप्रैल की तारीख को हर साल पंचायती राज दिवस के रूप में मनाते हैं। ठीक है, तो because seventy third amendment got enacted on this particular date of twenty fourth April. Enact जो हुआ था ना वो 24 अप्रैल को हुआ था, इस वजह से हम इस तारीख को पंचायती राज दिवस के तौर पर मनाते हैं। और सभी जानते हैं कि तिहत्तरवां संशोधन जो है इसने पार्ट नाइन ऐड किया और शेड्यूल इलेवन ऐड किया हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। पार्ट नाइन के तहत आर्टिकल 243 से लेकर 243 ओ और शेड्यूल 11 के तहत 29 सब्जेक्ट मैटर्स यानी 29 विषय वस्तु ऐड किए गए। तो ये अनुसूची और ये पूरा भाग पंचायती राज यानी कि ग्रामीण स्थानीय स्वशासन को डेडिकेटेड था। तो इस तरह से तिहत्तरवें संशोधन के लागू होते ही भारत में हर राज्य में पंचायती राज व्यवस्था को त्रिस्तरीय रूप में कंपलसरी कर दिया गया, कुछ एक प्रावधानों में एक्सेप्शन रखकर। ठीक, और आप जानते हैं कि भारत में सबसे पहले जो पंचायती राज स्टार्ट हुआ था वो राजस्थान के नागौर ज़िले से स्टार्ट हुआ था। तो ये भाई कुल मिलाकर के कोई चीज़ हाईलाइट हुई, क्यों? क्योंकि इसको कमेमोरेट करने के लिए हम एक डे सेलिब्रेट कर रहे हैं। उसका जो स्टैटिक पोर्शन है अगेन वो हाईलाइट हो जाता है, तो उसको थोड़ा सा रिवाइज कर लें कि भाई पंचायती राज कौन से भाग में, कौन से अनुसूची में, कौन से संशोधन से आया, कितने विषय वस्तु हैं, कौन कौन से आर्टिकल हैं, कौन सा पहले पंचायती राज था, कौन सी समितियां थी इसके पीछे, वगैरह वगैरह। ठीक है, तो इसका ये स्टैटिक पोर्शन और डायनेमिक पोर्शन ये कि सेलिब्रेट किया गया। इस बार की थीम थी स्वामित्व योजना, जिसका फुल फॉर्म मैंने यहाँ पे लिखा है survey of villages and mapping with improvised technology in the villages. ठीक है, तो कुल मिलाकर विलेजेस जो हैं उनका न्यू टेक्नोलॉजी के तहत सर्वे कर कर उनको जो ज़रूरी सुविधाएं हैं वो वितरित करने की ये योजना है। तो इन सभी ये पूरे वर्ड जो है इसका आपका जो एक्रोनिम है वो आता है स्वामित्व, survey of villages and mapping with improvised technology in village areas. इसके तहत जो भी विलेजेस आइडेंटिफाई किए गए उनको फिर ई प्रॉपर्टी कार्ड जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किया गया। हर साल मैंने कहा कि ये अलग अलग चीज़ें होती हैं। सन 2021 में पंचायतों को डिजिटली पैसे ट्रांसफ़र करने की सुविधा स्टार्ट की गई थी, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप था। यानी पिछले साल का जो पंचायती राज दिवस था उससे ऐसा हो गया था कि स्टेट से जो फंड पंचायतों को जाता है वो अब उनको डिजिटली ट्रांसफ़र होगा। इससे ऐसा होगा कि बीच की जो भी चीज़ें बिचौलियों की वजह से या फिर मंझौले जो लोग रहते हैं, जो लोग बीच में मीडिएशन का काम करते हैं या ब्यूरोक्रेटिक रेड टेपिज्म जो आ जाता है, उन चीज़ों को अवॉइड करने में मदद मिलेगी अगर पैसे डिजिटली ट्रांसफ़र हो जाएंगे। तो कोई भी आप कह सकते हैं कि पूरी तरह से ट्रांसपेरेंसी रहेगी, कितना पैसा कहाँ जा रहा है, उसकी फॉर उसकी प्रॉपर अकाउंटिंग रहेगी कितना पैसा कहाँ जा रहा है, और पंचायतों को उसका सीधा सीधा लाभ मिलेगा। तो लास्ट ईयर जो था डिजिटल ट्रांसफ़र था, इस साल ई प्रॉपर्टी कार्ड डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है, आपको ये ध्यान में रखना है। ठीक है, और उसके बैकग्राउंड स्टैटिक पोर्शन में आपको पंचायती राज व्यवस्था की जो स्टैटिक पार्ट आप पॉलिटी में पढ़ते हैं वो याद रखना है। ठीक है, तो कुल मिलाकर के हर साल लोगों के बीच ग्राम सभा और पंचायतों की जागरूकता बढ़ाने के लिए और पंचायती राज से जुड़े लोगों को सशक्त बनाने के लिए, यानी इसके जितने सदस्य हैं, ये जो पूरी संस्थाएं हैं, उसको स्ट्रेंथन करने के लिए कोई ना कोई स्टेप उठाए जाते हैं और लोगों को अवेयर किया जाता है पंचायती राज व्यवस्था और ग्राम सभा के कार्यों से रिलेटेड। ठीक है, सो दैट इज इट। इस न्यूज़ से रिलेटेड आपको ये थीम याद रखनी है, बारहवां संस्करण इसका जो है सेलिब्रेट किया वो ये याद रखना है। और आपको स्टैटिक पोर्शन में 2010 से स्टार्ट हुआ और पंचायती राज दिवस क्यों मनाया जाता है, पंचायती राज व्यवस्था क्या है, कौन से संशोधन से है, कहाँ है, ये याद रखना। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगली न्यूज़ पर। नेक्स्ट न्यूज़ है, प्रधानमंत्री ने गुरु तेग बहादुर की 401वीं जयंती के अवसर पर लाल किले से राष्ट्र को संबोधित किया। तो मैं आपके इस current affairs के सेशन में ना सिर्फ पॉलिटी बल्कि ऐसी एक दो न्यूज़ जो इंडिया की हिस्ट्री से रिलेटेड है उसको भी कवर करती हूँ। तो अभी हाल फिलहाल में जो सिखों के नब्बे गुरु, नाइन्थ गुरु, गुरु तेग बहादुर हैं, उनकी 401वीं जयंती रही और उसी उपलक्ष्य में प्रधानमंत्री ने लाल किले से संबोधन दिया। ठीक है, तो यहाँ पे गुरु तेग बहादुर का जो नाम है वो अगेन चर्चा में आ जाता है, उनके ऊपर कोई क्वेश्चंस बन सकते हैं, तो उनके बारे में कुछ चीज़ें हम देखते हैं। गुरु तेग बहादुर का जन्म 21 अप्रैल 1621 को अमृतसर में माता नानकी और जो छठे सिख गुरु थे गुरु हरगोविंद के घर हुआ। तो याद रखेंगे जो गुरु तेग बहादुर थे, जो कि सिखों के नौवें गुरु थे, वो स्वयं सिखों के जो छठवें गुरु थे गुरु हरगोबिंद, जिन्हें सैन्य संगठन के लिए खासतौर पर जाना जाता है, उनके पुत्र थे, गुरु हरगोबिंद के पुत्र थे। ठीक है, गुरु तेग बहादुर को उनके तपस्वी स्वभाव के कारण त्यागमल भी कहा जाता है, is also called as Tyagmal. उनकी रचना को 116 काव्य भजनों के रूप में पवित्र ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहिब में शामिल किया गया है। ठीक, और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट जो इनके बारे में आपको याद रखना है, जो आप जब भक्ति संतों में हम 10 सिख गुरु पढ़ते हैं तो हर संत के बारे में कोई कोई एक इन्फॉर्मेशन पढ़ते हैं कि किसने अमृतसर का स्वर्ण मंदिर बनवाया, तो किसने खालसा पंथ की स्थापना की, तो किसने क्या किया। तो हम एक, हर एक गुरु के बारे में एक एक इन्फॉर्मेशन पढ़ते हैं। जब हम गुरु तेग बहादुर के बारे में पढ़ते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो ये वाली है कि इन्होंने पंजाब में चक ननकी शहर की स्थापना की, जो बाद में जाकर आनंदपुर साहिब का हिस्सा बन गया। ठीक है, तो इन्होंने आनंदपुर साहिब की स्थापना की, ये आपको याद रखना है। तो सिखों के नौवें गुरु, गुरु हरगोबिंद के पुत्र, आनंदपुर साहिब की इन्होंने स्थापना की। ठीक है, इनकी अभी 401st जो थी वो जयंती थी। ठीक, और इसके बाद आपको ये भी याद रखना है, जब हिस्ट्री के मुगल हिस्ट्री में पढ़ते हैं कि औरंगजेब ने सन 1675 में इनकी हत्या करवा दी थी। तो हम मुगल शासकों के टाइम पर पढ़ते हैं दो ऐसे शासकों के नाम जिन्होंने दो सिख गुरुओं की हत्या करवाई थी, एक औरंगजेब ने नगवे गुरु गुरु तेग बहादुर की हत्या करवाई थी। और एक हम जहांगीर के बारे में पढ़ते हैं कि उसने पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव की हत्या करवाई थी। तो ये भी हिस्ट्री से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें आप याद रखिएगा, हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू यहाँ से थोड़ा सा हाईलाइट होता है। फाइन, चलिए बढ़ते हैं आगे। अगली न्यूज़ है, 21 अप्रैल को मनाया गया सिविल सेवा दिवस। तो हम एक दो दिवस यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। इससे पहले हमने पंचायती राज दिवस देखा और दूसरा इंपॉर्टेंट दिवस जो इस हफ्ते में मनाया गया वो है civil service day on twenty first of April, ठीक है। तो नाम से समझ में आ रहा होगा कि सिविल सर्विस डे जो है ये डेडिकेटेड होता है इंडिया की पूरे ब्यूरोक्रेसी को। इंडिया के जितने सिविल सर्वेंट्स हैं सेंट्रल और स्टेट लेवल के, उनके लिए ये डे ख़ास तौर पर मनाया जाता है। ये 21 अप्रैल की जो तारीख चूज़ की गई उसकी वजह यह है कि आप जैसे इस पॉइंट में पढ़ पा रहे होंगे, स्वतंत्र भारत के पहले गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल ने दिल्ली के मेटकॉफ हाउस में प्रशासनिक सेवा अधिकारियों के परिवीक्षाधीन लोग यानी कि प्रोबेशनर्स को संबोधित किया था इस पर्टिकुलर तारीख 21 अप्रैल को, ठीक है। 21 अप्रैल को क्या हुआ था, जो पहले हमारे होम मिनिस्टर थे उन्होंने जितने प्रोबेशनरी सिविल सर्वेंट्स थे उनको पहली बार एड्रेस किया था इस पर्टिकुलर तारीख को। बस तभी से हम 21 अप्रैल को सिविल सर्विस डे के रूप में बना रहे हैं, ठीक है। पहली बार हमने 21 अप्रैल 1947 को सिविल सर्विस डे के रूप में मनाया गया था, मनाया था, ठीक। अब इस पर्टिकुलर दिन में जो खास बातें होती है वो ये कि कुछ पीएम अवार्ड्स दिए जाते हैं इंपॉर्टेंट सिविल सर्वेंट्स को। जैसे कि इस साल की बात करें हम तो इस साल जो सिविल सर्विस डे मनाया गया, लोक प्रशासन में उत्कृष्टता के लिए प्रधानमंत्री पुरस्कार 16 विजेताओं को प्रदान किए गए। हर साल ये पुरस्कार दिए जाते हैं जो इम्पोर्टेंट ब्यूरोक्रेट्स होते हैं उनको। इस बार 16 अवार्ड्स दिए गए थे सिविल सर्विस को, ठीक है। तो इस दिन सिविल सर्वेंट्स को प्रमोट किया जाता है, इस दिन सिविल सर्विसेज को सेलिब्रेट किया जाता है और इम्पोर्टेंट अवार्ड डिस्ट्रीब्यूशन होता है ब्यूरोक्रेसी में, इम्पोर्टेंट अवार्ड डिस्ट्रीब्यूशन होता है सिविल सर्वेंट्स को, ठीक है। तो जिसमें इस बार 16 विनर्स रहे। ये पुरस्कार प्राथमिकता कार्यक्रम क्रियान्वयन और नवाचार श्रेणियों के लिए जिलों व कार्य कार्यान्वयन इकाइयों को दिए जाते हैं। मतलब कुछ भी अगर इनोवेटिव काम अगर करती हैं कोई इकाइयाँ, क्यों ब्यूरोक्रेटिक यूनिट अगर कोई भी ऐसा इनोवेटिव काम करती है जिससे प्रशासन जो है वो स्ट्रेंथन होता है, तो ऐसे इनोवेटिव कार्यों के लिए ये अवार्ड्स यूजुअली दिए जाते हैं। तो इसमें आपको ये याद रखना है कि हर साल 21 अप्रैल को ये दिवस मनाया जाता है, पहली बात। दूसरी बात, ये 1947 में पहली बार ये दिवस मनाया गया। क्यों मनाया गया? क्योंकि सरदार वल्लभ भाई पटेल ने पहली बार जो सिविल सर्वेंट्स को संबोधित किया था मेटकाफ हाउस में, वो 21 अप्रैल की तारीख को किया गया था। और इस साल इनोवेटिव जो भी मेजर्स, इनोवेटिव मेजर्स यानी कि जो कि ऐसी मेजर्स जो प्रशासन को कोई नई ऊंचाइयां दे सकते हैं, ऐसे मेजर्स के लिए प्रधानमंत्री पुरस्कार हर साल वितरित किए जाते हैं, जो इस बार 16 वितरित किए गए, ठीक है। That is it. इतनी चीज़ें जानना है आपको इस न्यूज़ से रिलेटेड।
उसके बाद अगली न्यूज़ आपकी जो है वो ये कि नीति आयोग के नए वाइस चेयरमैन नियुक्त किए गए। This is an important news. जितने आप अपॉइंटमेंट्स वाले न्यूज़ पढ़ते हैं, जो भी Miscellaneous Current Affairs में आप पढ़ते हैं कि भी कोई न, कौन नया नया अधिकारी या कौन नया नया पद अभी अभी नियुक्त हुआ है, अक्सर ये क्वेश्चंस आते ही हैं, चाहे व्यापम में हो आपके, चाहे एसएससी में हो, चाहे रेलवेज में हो, चाहे आपके प्रीलिम्स में हो, अक्सर आता है न्यू अपॉइंटमेंट्स। तो उनमें एक इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट होती है नीति आयोग के वाइस चेयरमैन की। तो भाई जो भारत का कार्मिक मंत्रालय है यानी कि minister, uh, ministry of personnel and training, उनके इन्फॉर्मेशन के हिसाब से जो भारत के नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष होंगे उनका नाम है डॉक्टर सुमन के बेरी। ठीक है, अच्छे से याद रख लेंगे, डॉक्टर सुमन के बेरी होंगे नीति आयोग के नए वाइस चेयरमैन उपाध्यक्ष। देखो नीति आयोग में जो बदलते रहते हैं चीफ के तौर पर वो उपाध्यक्ष ही होते हैं ना, चेयरमैन नहीं होते, because सभी जानते हैं कि नीति आयोग का जो चेयरमैन होता है वो भारत का प्रधानमंत्री होता है हमेशा। तो उसके बाद जो नए अपॉइंटमेंट्स होते रहती हैं, बदलते रहती हैं चीफ के तौर पर, वो उपाध्यक्षों की होती है, because जो भी इनकम्बेंट प्राइम मिनिस्टर होगा वो ऑटोमेटिकली नीति आयोग का चेयरमैन हो जाएगा। उसके बाद जो नए नए लोग नियुक्त होते हैं उनसे नीचे वो कहलाएंगे उपाध्यक्ष। ठीक है, तो याद रखिएगा डॉक्टर सुमन के बेरी ये नए उपाध्यक्ष बनाए गए। यहाँ कुछ बातें सुमन के बेरी के बारे में हैं, इनके बैकग्राउंड के बारे में, फिर कुछ बातें हम नीति आयोग के बारे में पढ़ेंगे। यानी इस स्लाइड में जो कुछ आप देख रहे हैं ये डायनेमिक पार्ट है कि सुमन के बेरी कौन है, और उसके बाद हम नीति आयोग के बारे में दो चार बातें देखेंगे। तो वह कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय के अनुसार डॉक्टर राजीव कुमार की स्थान लेंगे। हम सभी जानते हैं कि डॉक्टर राजीव कुमार जो हैं वर्तमान में उपाध्यक्ष हैं, इनकी जगह पर डॉक्टर सुमन के बेरी आएंगे। डॉक्टर सुमन के बेरी ने national council of applied economic research यानी एन सी ए ई आर के महानिदेशक के रूप में कार्य किया, जो कि एक प्रमुख गैर लाभकारी नीति अनुसंधान संस्थान है। यानी पहले भी इनके प्लानिंग से रिलेटेड जो, अ, पोर्टफोलियोज रहे इन पे इनका कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट रोल रहा। पहले भी इनको इस फील्ड में, प्लानिंग से रिलेटेड फील्ड में काफ़ी एक्सपीरियंस रहा है, क्योंकि ये एन सी ए ई आर के महानिदेशक रह चुके हैं। उन्होंने प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद यानी इकोनॉमी की इकोनो-, इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल जो होती है, राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग यानी कि नेशनल स्टैटिस्टिक्स काउंसिल और मौद्रिक नीति पर भारतीय रिजर्व बैंक की तकनीकी सलाहकार समिति के सदस्य के रूप में भी कार्य किया। तो कुल मिलाकर के ये जो हैं ये कहीं ना कहीं इकोनॉमिक प्लानिंग से हमेशा से जुड़े रहे, चाहे वो नेशनल स्टैटिस्टिक कमीशन का मेंबर के तौर पर हो, चाहे वो आपके इकोनॉमिक काउंसिल के मेंबर के तौर पर हो, या इंडिया की मॉनेटरी पॉलिसी से रिलेटेड हो, ये कहीं ना कहीं इंडिया में इकोनॉमिक प्लानिंग से जुड़े रहे। इनका एक्सपीरियंस इस फील्ड में काफ़ी है और इन्हें अब उपाध्यक्ष बनाया गया। ठीक है, तो इनका डायनेमिक पार्ट कि कौन है, इनके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन आप करंट से रिलेटेड याद रखिए। और अगर हम नीति आयोग के दूसरे पहलुओं को देखें कि भाई नीति आयोग है क्या, तो मैं एक बार सरसरी तौर पर आपको बता देती हूँ। वैसे तो सब जानते हैं, लेकिन ये स्टैटिक पोर्शन डील करना ज़रूरी है। तो नीति आयोग सन 2015 1 जनवरी को स्थापित हुआ था और इसने प्लानिंग कमीशन यानी योजना आयोग की जगह दी थी। ठीक है, तो प्लानिंग कमीशन जो आज़ादी के बाद से भारत का highest level of think tank body है, ठीक है, उसकी जगह पर नीति आयोग सन 2015 में स्थापित हुआ था। 1 जनवरी 2015 को स्थापित हुआ प्लानिंग कमीशन की जगह। इसका फुल फॉर्म है national institution for transforming India. तो कुल मिलाकर के जिस तरह से योजना आयोग पहले पंचवर्षीय योजना बना करके जो बजट है उसके हिसाब से अगले पाँच साल के लिए प्लान्स बनाती थी, बिल्कुल वैसे ही काम नीति आयोग करेगा। नीति आयोग और योजना आयोग में फ़र्क ये है कि नीति आयोग एक तरह की संघीय व्यवस्था है, मतलब नीति आयोग में राज्यों का भी इन्वॉल्वमेंट होता है, जबकि जो योजना आयोग था उसमें सिर्फ सेंट्रलाइज्ड जो लोग थे उनका इन्वॉल्वमेंट था। जो प्लानिंग कमीशन था पहले सन 2015 से पहले, उसमें ऐसा था कि प्रधानमंत्री और केंद्र के ही लोग हुआ करते थे। वो योजना जो वो लोग बना रहे हैं वो भले किसी स्टेट की ही क्यों ना हो, पर उसमें इन्वॉल्व सिर्फ सेंटर के लोग होते थे। तो इसलिए प्लानिंग कमीशन की काफ़ी आलोचना होने लगी कि ये पूरी तरह से केंद्रीकृत इकाई है, भारत की केंद्र की शक्ति को बहुत ज़्यादा बढ़ाती है और फेडरलिज्म पर एक सीधा सीधा आघात है, संघीय ढांचे पर आघात है। इस वजह से नीति आयोग का अस्तित्व आया और नीति आयोग में बोला गया कि अब योजना नीति आयोग बनाएगा और इसमें ना सिर्फ केंद्र बल्कि राज्य के प्रतिनिधि भी योजना के बनाने में शामिल होंगे। ठीक है, तो ये मेन एडवांटेज है नीति आयोग के बनाने का। वैसे काम इसका वही है, योजनाओं को बनाना, बट फेडरल तरीके से केंद्र और राज्य दोनों पार्टिसिपेट करेंगे। तो फुल फॉर्म याद रखिए, कब आया था याद रखिए। ठीक है, तो ये भारत सरकार की नीति निर्माण के शीर्ष प्रभुत्व मंडल है, याद रखें। संरचना की बात करें तो जैसे कि आपको बताया मैंने कि इसका चेयरमैन हमेशा भारत का जो वर्तमान प्रधानमंत्री होता है वो है। उसके अलावा इसमें एक शासकीय परिषद होता है, गवर्निंग काउंसिल, उसके बाद एक रीजनल काउंसिल होता है, फिर विशिष्ट आमंत्रित सदस्य यानी कि इनवाइटी मेंबर्स होते हैं, पूर्णकालिक सदस्य यानी कि फुल टाइम मेंबर्स होते हैं, अंशकालिक सदस्य यानी कि पार्ट टाइम मेंबर्स होते हैं और पदेन सदस्य यानी कि कुछ पोस्टेड मेंबर्स होते हैं। इसमें जो गवर्निंग काउंसिल होती है ना, इसमें होते हैं चीफ वाइस चेयरमैन। तो जो अभी बने हैं वो एक्चुअली गवर्निंग काउंसिल के हेड के तौर पर नियुक्त हुए हैं, गवर्निंग काउंसिल। ठीक है, तो ये मेंबर्स हैं और ये नीति आयोग। ठीक, सो दैट इज इट, इतनी थी इस न्यूज़ में। अब हम बढ़ते हैं अगली न्यूज़ में, पीएम बोरिस जॉनसन की इंडियन विजिट। ठीक है, तो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने हाल ही में भारत यात्रा की, जो काफ़ी चर्चा में रही।
ठीक, तो उनकी विजिट से रिलेटेड कुछ बातें, हालांकि बहुत ज़्यादा कोई एमओयूज़ या ट्रीटीज़ वगैरह साइन नहीं की गई, बट अपने आप में ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर का भारत यात्रा, ख़ासतौर पे गुजरात पे पहली बार किसी ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर की यात्रा हुई, ये हाईलाइटेड रही न्यूज़, तो उसे एक उम्मीद की नज़रों से देखा जा रहा है। भारत और ब्रिटेन के संबंधों को स्ट्रेंथन करने के ओर ये भारत यात्रा उनकी काफ़ी महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है। ठीक है, तो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री यानी कि नरेंद्र मोदी के British counter part Boris Johnson ने भारत यात्रा की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस यात्रा को रक्षा क्षेत्र से लेकर ऊर्जा क्षेत्र में साझेदारी की संभावना के रूप में एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी देखी। तो इंडिया और ब्रिटेन के संबंधों में ख़ासतौर पे जो डिफेंस से रिलेटेड संबंध है और एनर्जी सेक्टर से रिलेटेड संबंध है, उसको नई ऊंचाइयां मिलने की उम्मीद जताई है प्रधानमंत्री मोदी ने इनकी भारत यात्रा की वजह से। दो दिवसीय यात्रा पर भारत पहुंच चुके बोरिस जॉनसन, गुजरात में उनका स्वागत किया गया। किसी भी ब्रिटिश पीएम का ये पहला गुजरात दौरा है और इन लोगों के अनुसार, यानी दोनों की जो बातचीत थी उसके अनुसार जो मेन उद्देश्य इन मीटिंग का होगा, जो आगे एमओयूज में कन्वर्ट होगा, अभी एमओयूज कोई साइन नहीं किए गए, वो होगा इंडो पैसिफिक में घनिष्ठ साझेदारी को बढ़ावा देना और सुरक्षा सुरक्षा सहयोग को आगे बढ़ाना। यानी जो हमारा इंडो पैसिफिक रीजन है, ठीक है, इंडिया और पैसिफिक के रीजन में जितने भी आपके छोटे बड़े देश आते हैं वहाँ पर साझेदारी को बढ़ाना और प्रोटेक्शन और कोऑपरेशन को बढ़ावा देना। हालांकि इसके लिए कोई ठोस नए स्टेप्स लिए गए ऐसी बात नहीं है, अभी ये चीज़ें आने की हैं, अभी इस चीज़ के ऊपर ज़्यादा डिटेलिंग नहीं आई है, बट इससे इतना पक्का है कि एक तरह से फ्रेंडली जेस्चर जो उन्होंने इंडिया में आकर के दिखाया, उत्साह दिखाया, गुजरात जाकर के उन्होंने अपने welcome से अपने उत्साह को लोगों के सामने रखा कि वो काफ़ी खुश हैं इंडिया में उनके welcome से रिलेटेड, और यहाँ पर काफ़ी चीज़ों के बारे में उन्होंने भारत के जो विदेश मंत्री हैं उनसे भी बातचीत की और नरेंद्र मोदी से भी बातचीत की, जो हम उम्मीद करते हैं कि फ्यूचर में जा कर के कई इम्पोर्टेंट रक्षा और दूसरे तरह के इन्वेस्टमेंट समझौतों में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो फिलहाल आप अभी करंट से रिलेटेड बस इतना याद रखिए कि प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन जो हैं ब्रिटेन के प्रधानमंत्री, उन्होंने भारत यात्रा की और वो पहली बार गुजरात गए, पहली बार कोई पीएम जो ब्रिटेन के उन्होंने गुजरात की यात्रा की। ठीक है, इससे ज़्यादा इस न्यूज़ में आपको अभी जानने लायक कुछ है नहीं, कोई ट्रीटीज़ कोई नेगोशिएशंस हुए नहीं। अगली न्यूज़ अगेन सीधा सीधा एक इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट की है। फ्रांस में एक नए राष्ट्रपति, नए तो नहीं, फ्रांस में राष्ट्रपति चुनाव के ज़रिए जो इनकम्बेंट राष्ट्रपति हैं वो दोबारा वहाँ के राष्ट्रपति बने, जिनका नाम है इमैनुअल मैक्रोन। ठीक है, हम जानते हैं कि फ़िलहाल यही राष्ट्रपति थे, इन्होंने अगेन चुनाव जीत करके वहाँ पर फिर से सत्ता संभाल ली है। ठीक, तो जैसे कि आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, दो चरणों में हुए वहाँ के राष्ट्रपति चुनाव में मौजूदा राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन ने लगातार दूसरी बार जीत दर्ज की। उन्होंने अपने प्रतिद्वंदी दक्षिणपंथी नेता मरीन ले पेन, यानी किसको हराया था इन्होंने, मरीन ले पेन को हरा दिया।
मैक्रों 20 वर्षों में कार्यालय के लिए फिर से चुने जाने वाले पहले फ्रांसीसी नेता हैं। मतलब इससे पहले जितने भी प्रेसिडेंट्स हुए हैं वो एक टर्म के लिए चुने जाते हैं, अगले टर्म के लिए नहीं। पिछले 20 साल में ये पहली दफ़ा हुआ है कि एक इनकम्बेंट प्रेसिडेंट जो है वो दोबारा इलेक्शन में जीत करके अपना दूसरा टर्म निभाने वाला है। तो भाई सभी को पता है इमैनुअल मैक्रोन फ्रांस के प्रेसिडेंट है, ये दोबारा जीत गए। किनको हराया? तो मरीन ले पेन को हराया। और पिछले 20 सालों में ये दूसरी बार है जब, ये मैं कहूँ ये 20 सालों में पहली बार है जब कोई एक इनकम्बेंट प्रेसिडेंट दूसरी बार राष्ट्रपति बन रहा है। ठीक है, ये तो बात हुई डायनेमिक। स्टैटिक जब आप पढ़ते हैं तो जाहिर सी बात है जिस देश के बारे में मैं शुरू से बताते जा रही हूँ, अगर कहीं पे प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति चुने गए तो उस देश की जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है पॉलिटी ज्योग्राफी से रिलेटेड उसको आप कलेक्ट कर लें। जैसे फ्रांस कोई ऐसा छोटा देश तो नहीं है जिसके बारे में अनजान है आपकी, वहाँ का कैपिटल क्या है, वहाँ की करेंसी क्या है, ठीक है, फिर भी एक नज़र आप देख लें उसके दूसरे पहलुओं पर। ठीक है, हम सभी जानते हैं कि एक यूरोप के सबसे शक्तिशाली देशों में से एक है फ्रांस, जिसका कैपिटल है पेरिस, जिसकी जो राजकीय भाषा वो फ्रेंच ही है और इसकी जो करेंसी है वो है यूरो। ठीक, उसके अलावा अगर हम वहाँ पर टाइप ऑफ पॉलिटी देखें तो वहाँ पर रिपब्लिक ही है। आप सबको पता होगा कि इंडिया में जो रिपब्लिक का ये गणतंत्र का कॉन्सेप्ट हमने अडॉप्ट किया है वो फ्रांस से ही किया है। तो वहाँ पे अगर आप टाइप ऑफ पॉलिटी देखेंगे किस तरह की प्रशासन की संरचना है तो वो रिपब्लिक है, यानी गणतंत्रात्मक है। बिल्कुल उसी के तहत फिर ये राष्ट्रपति का चुनाव हुआ है। ठीक है, तो एक तो नियुक्ति किसकी हुई, इनके बारे में कुछ चीज़ें, किनको हराया, और फिर उस देश के बारे में आप स्टैटिक बातें याद कर लें अपने दूसरे एग्जाम्स के लिए। ठीक है, दैट इज इट. इस न्यूज़ से रिलेटेड इतनी बातें हमको पढ़नी है। उसके बाद आ जाते हैं हम लास्ट न्यूज़ पर, रायसीना डायलॉग में। तो कुल मिलाकर ऐसा है कि रायसीना डायलॉग आप लोगों के लिए शायद एक नया वर्ड होगा। उसके जो ये बातें आप यहाँ पर देख रहे हैं ये डायनेमिक पार्ट है, इसका थोड़ा सा स्टैटिक पार्ट भी हमको देखना पड़ेगा कि रायसीना डायलॉग है क्या। फिलहाल जो डायनेमिक पोर्शन है जो स्लाइड्स में लिखा है उसे हम पहले रीड कर लेते हैं। रायसीना डायलॉग भारत की प्रमुख विदेश नीति और भू अर्थशास्त्र सम्मेलन है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यूरोपीय संघ के आयोग की अध्यक्ष उर्सुला वॉन डेर लेयन, जिनको आप यहाँ पिक में देख पा रहे हैं, के साथ सातवें संस्करण का उद्घाटन किया। सातवें संस्करण में 90 देशों के 200 से अधिक वक्ता भाग ले रहे हैं। ये सम्मेलन विदेश मंत्रालय यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स और थिंक टैंक ऑब्जर्वर रिसर्चर्स यानी कि ORF का एक संयुक्त उद्यम है। इस वर्ष की थीम है Terra Nova, impatient, impatient and imperilled. These are the facts which you need to know for its dynamic part. कि इस बार रायसीना डायलॉग जो हुआ उसमें जो चीफ गेस्ट थे वो थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ यूरोपीय संघ आयोग के अध्यक्ष उर्सुला वॉन डेर लेयन। ठीक है, और ये जो संस्करण अभी हम देख रहे हैं रायसीना डायलॉग का, ये इसका सातवां संस्करण है, यानी सेवेंथ संस्करण है जो अभी आयोजित किया गया। कहाँ आयोजित किया गया? तो न्यू दिल्ली में।
न्यू दिल्ली में इसका सातवां संस्करण आयोजित किया गया, जिसमें Ursula von der Leyen main chief guest थी अलॉन्ग विद नरेंद्र मोदी। इसमें 90 देश के 200 वक्ताओं ने पार्टिसिपेट किया था। और ये जो रायसीना डायलॉग है ये एक जॉइंट वेंचर है जिसको आयोजित या ऑर्गेनाइज करवाता है हमारा विदेश मंत्रालय और think tank observer research foundation, ये दोनों मिलकर के इसे आयोजित करवाते हैं। और इस बार की थीम ये है। ये चीज़ें आप डायनेमिक पार्ट पे याद रखिए। अब स्टैटिक पार्ट ये है कि रायसीना डायलॉग होता क्या है। दरअसल इसकी शुरुआत सन 2016 से हुई थी। 2016 से दिल्ली, और नाम से आपको समझ में आ रहा होगा रायसेना, क्योंकि रायसेना हिल के ऊपर ही दिल्ली लोकेटेड है, इस वजह से हम इस डायलॉग को रायसेना डायलॉग बोलते हैं, रायसेन हिल बोलते हैं जिसके ऊपर दिल्ली लोकेटेड है। तो 2016 से हर साल न्यू दिल्ली में न्यू दिल्ली में जियोपॉलिटिक्स और जियो इकोनॉमिक्स, न्यू दिल्ली में हर साल जियोपॉलिटिक्स और जियो इकोनॉमिक्स के ऊपर एक मल्टीलेटरल कॉन्फ्रेंस रखी जानी स्टार्ट की गई। मल्टीलेटरल मतलब कोई दे देशों, दो देशों के बीच का डायलॉग नहीं, कई सारे देशों के अलग-अलग पद पर आसीन व्यक्तियों को इसमें भाग लेने का मौका मिलता है, इसलिए इसे मल्टीलेटरल कॉन्फ्रेंस की बात की जा कह, कहते हैं। तो सन 2016 न्यू दिल्ली से ये प्रथा स्टार्ट हुई, जिसमें जियोपॉलिटिक्स के ऊपर और जियो इकोनॉमिक्स के ऊपर विभिन्न देशों के अलग-अलग इंपॉर्टेंट ऑफिसर्स, मंत्री जो हैं वो अपनी बातें रखते हैं और विभिन्न मुद्दों पर चर्चा करते हैं, जो ख़ास तौर पर इन दोनों चीज़ों पर से रिलेटेड रहती है, एक जियोपॉलिटिक्स और जियो इकोनॉमिक्स, कि इन दोनों ही क्षेत्रों में इन सभी देशों को कैसे फ़ायदा हो सके। तो ये एक इंडियन इनोवेशन है, हमने ये करना स्टार्ट किया सन 2016 से, और हम इनवाइट करते हैं दुनिया के अलग-अलग देशों के अलग-अलग पद पर आसीन इंपॉर्टेंट व्यक्तियों को। तो एक चीफ गेस्ट के तौर पर इस बार यूरोपियन यूनियन की अध्यक्ष यहाँ पे आई थी, लेकिन जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 90 देशों के 200 से अधिक वक्ता इसमें शामिल हुए थे। जो इसका प्रथम संस्करण था सन 2016 में, इसमें 100 से ऊपर लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। मतलब ऐसा है कि जैसे कि 200 लोग जो मैं बोल रही हूँ, कोई कनाडा का पूर्व प्रधानमंत्री थे जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया, कोई यूएस के एक्स मिलिट्री जनरल थे जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया, मतलब कोई मिलिट्री के क्षेत्र के, कोई राजनीति के क्षेत्र के, कोई मीडिया के क्षेत्र के, ऐसे सभी इंटेलेक्ट लोगों का एक ग्रुप होता है जो इसमें अपनी बातें रखता है और किस तरह से जियोपॉलिटिक्स और जियो इकोनॉमिक्स की जो भी समस्याएं हैं उससे दूर किया जाए और इन दोनों ही क्षेत्रों में सभी देशों का विकास हो, इस पर ये लोग चर्चा करते हैं। ठीक है, तो ये है आपका रायसेना डायलॉग जो 2016 से रायसीना हिल न्यू दिल्ली पे स्टार्ट हुआ। तो इस बार इसका क्योंकि 2016 से स्टार्ट हुआ तो सातवां संस्करण था जिसमें चीफ गेस्ट के तौर पर ये आई थी और इस बार की थीम ये थी।
ठीक है, दैट इज इट। इतनी चीज़ें आपको याद रखना है इसके बैकग्राउंड से रिलेटेड और इसके डायनेमिक पार्ट से रिलेटेड। तो बस इतनी ही बातें थी इस वीक के current affairs में। अपॉइंटमेंट्स, कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्फ्रेंसेस, यही चीज़ें आती हैं पॉलिटी के सेगमेंट में, लेकिन आप मिस ना करें, चाहे आप प्रीलिम्स दे रहे हो, चाहे आप व्यापम, चाहे यूपीएससी, चाहे रेलवे एसएससी के एग्जाम, हम जो चीज़ें यहाँ पे कवर करते हैं डायनेमिक के साथ स्टैटिक पार्ट, वो आपको या तो सब्जेक्टिव कहीं तरह से बेनिफिट करेगा या आपके current affairs में भी बेनिफिट करेगा। तो इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और कंटिन्यूसली हर वीक आप इन वीडियोस के साथ बने रहिए। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much.